Hello friends, welcome to Manisha's food studio. आज बना रही हूँ ब्रेड की एक नायाब डिश। यह ब्रेड की एक बेहतरीन preparation है जो आपने पक्का पहले कभी नहीं खाई होगी। बच्चों की शाम की छोटी छोटी भूख के लिए परफेक्ट bread pizza. एक बार मेरे तरीके से ये cheese malai toast बनाकर देखिए, आप हमेशा ही बनाएंगे। तो चलिए वीडियो पूरी देखते हैं और वीडियो अगर अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो आप तक तुरंत ही पहुंच जाएं। cheese malai toast बनाने के लिए देखिए बहुत ही मामूली चीज़ें लगती है। सबसे पहला तो ये ब्रेड है, उसके बाद ये नमक है और ये रंग बिरंगी शिमला मिर्च, लाल, पीली, हरी, ये छोटी सी टमाटर है। इसके बाद ये देखिए हरी मिर्चें हैं, चीज़ है, प्रोसेस चीज़ ही मैंने लिया है और ये malai है घर की और साथ में गाजर, प्याज और कुछ देखिए ये हर्ब्स हैं, जैसे ये गोल मिर्च है, पहले वाला ये गोल मिर्च का पाउडर है, इसके बाद ये ओरिगैनो है और इसके बाद ये है 5 स्पाइस मिक्स, जो इसे पिज़्ज़ा वाला जो टेस्ट है वो पिज़्ज़ा वाला टेस्ट देगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो चलिए देखिए हमारी सारी तैयारी पूरी हो चुकी है। अब आगे बढ़ते हैं। तो आगे देखिए मैंने क्या किया है, आगे मैंने सारी चीज़ों की कटिंग कर ली है। बस कटिंग का ध्यान ये रखना है कि सबको बहुत बारीक काटना है। यह शिमला मिर्चें मैंने काटी, इसके बाद में butter में काट के रख लिया है, हरी मिर्चें और चीज़ को मैंने ग्रेट किया है, टमाटर, गाजर, प्याज, हर चीज़ की मैंने बिल्कुल तैयारी कर ली है। इस तरह से तैयारी सामने में पूरी रखेंगे तो डिश हमारी बहुत ही जल्दी 5 मिनट में फटाफट बन जाएगी। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले मैंने बड़ा सा बोल लिया है और इस बोल में मैं एक एक करके सारे वेजेस को डालूंगी। देखिए ये रेड कैप्सिकम, ये ग्रीन, उसके बाद ये है येलो कैप्सिकम। देखिए मैंने कितना बारीक काटा ना, बिल्कुल छोटे छोटे। अगर बड़े काटेंगे तो बड़े बड़े चंक्स अच्छे बिल्कुल नहीं आएंगे। इस तरह से मैंने देखिए ये अनियन, कैरेट और ये छोटा सा टमाटो मैंने दिखाया था, उसकी मैंने बीजें निकाल लिए हैं। और ये है हरी मिर्च, और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ध्यान रखिए हरी मिर्च कम डालिए। इसके बाद ये है नमक, नमक भी अपने स्वाद के हिसाब से डालें। इसके बाद ये देखिए ये तीनों मैंने हर्ब्स दिखाए थे ना, ओरिगैनो, 5 स्पाइस मिक्स और ब्लैक pepper का पाउडर यानी गोल मिर्च का पाउडर। बस इसे भी अच्छी तरह से मिला दें। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और मिक्स करने के बाद इसमें डालना है बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़, और वो है हमारी ये बिल्कुल नॉर्मल वाली सूजी। ये देखिए मैंने सूजी लगभग 2.5 चम्मच मैंने इसमें सूजी डाल दी है। सूजी क्या करेगी कि इसका जो वाटर कंटेंट है उसको एब्जॉर्ब करेगी। उसके बाद मैं डाल रही हूँ, ये देखिए हमारे घर की निकली malai है, ये भी मैं 2-3 बड़े बड़े चम्मच इसमें डाल दे रही हूँ। ये बिल्कुल घर वाली ही malai लेनी है, फेंटना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है।
ये देखिए, ये सारी चीज़ें मैंने डाल दी। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है, बहुत ही अच्छी तरह सारी सब्जियों, सूजी और जितनी malai है हमारी, सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये देखिए हमारी वेजेस कितनी अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। बस इसे बिल्कुल रेस्ट की कोई ज़रूरत नहीं है, इसे हम तुरंत ही फटाफट ब्रेड के ऊपर लगा लेंगे। लेकिन उससे पहले एक काम करना है कि ब्रेड के जो किनारे थोड़े से हार्ड होते हैं, बच्चों को उतने पसंद नहीं होते, और हम आज खास करके बच्चों के लिए ही बना रहे हैं, तो हम किनारे को इस तरह से काट कर अलग कर देंगे। तो देखिए किनारों को मैं काट कर अलग कर दे रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने चारों तरफ से जो हार्ड पोर्शन है हमारा उसे निकाल दिया है। ये देखिए, ये हमारे हार्ड पोर्शन निकल गए। इसे फेंकना नहीं है, इसके आप ब्रेड क्रम्स भी आसानी से बना सकती हैं, मैं तो फेंकती नहीं हूँ। बस ये देखिए, इसे इस तरह से रख लें, बस उसे साइड हटा दें। ये देखिए मैंने लगभग सभी तरह से किनारों को हटा दिया है। चलिए अब हम आगे की तैयारी करते हैं। ये देखिए, ये जो हमारे तैयार मिक्सचर है, ये जो फिलिंग है, स्टफिंग है, इसे मैं ब्रेड के ऊपर डायरेक्ट ही बिना butter या बिना कुछ लगाए बस इसे डायरेक्ट इसी तरह से बिल्कुल डाल दे रही हूँ। बहुत ही आसान सी डिश है, बहुत ही आसानी से बन जाती है और अमूमन ये सारी चीज़ें हमारे घरों में होती ही हैं। तो ये देखिए, अच्छी तरह से दबा दबा कर उसे लगा दें बिल्कुल। ये देखिए, मैं और एक दिखा देती हूँ किस तरह से हमें बिल्कुल प्रेस करते हुए, बिल्कुल चम्मच से देखिए इस तरह से स्टफिंग को प्रेस करते हुए दबा कर इस तरह से ब्रेड के ऊपर लगा दें। ये देखिए, इस तरह से मैं चारों ब्रेड के ऊपर लगा दूंगी। ये देखिए, ये हमारा चौथा बिल्कुल है तैयार। ये देखिए, ये चारों ब्रेड मैंने लगा दी है, आपको सामने से दिखा रही हूँ बिल्कुल। चलिए अब इसे टोस्ट करने की तैयारी करते हैं। बस ये देखिए, मैंने लिया है एक नॉन स्टिक का तवा है और इस तवे के ऊपर मैंने पहले लगा दी है तेल ताकि हमारा butter बिल्कुल जले ना। उसके बाद मैं दे रही हूँ, देखिए इस तरह से 2 चम्मच butter है। ये देखिए, ये मैंने 2 चम्मच लगभग butter डाल दिया है। butter को भी अच्छी तरह से फैला देना है। butter देखिए कितनी अच्छी तरह से फैल गए हैं, थोड़े से पिघलने शुरू हो गए हैं। तब मैं इसमें जो स्टफिंग वाला हिस्सा है उसको नीचे की तरफ डालूंगी। ये देखिए, बस इसमें ट्रिक यही है, उसको पहले डालें। ये देखिए, ये मैंने 2 पीस डाल दिए हैं क्योंकि मेरे ये जो तवे हैं उसके ऊपर बस 2 ही पीस आएगा, इसके बाद और आएगा नहीं, तो मैंने छोड़ दिया। और इस तरह से ये जो साइड में butter है, मैं दूसरी तरफ भी इस तरह से butter अप्लाई कर दे रही हूँ। और भी मैं लगाऊंगी, इससे तो होगा नहीं, मैं थोड़ा सा और भी butter इसमें लगाऊंगी, यानी कि पीछे की तरफ भी butter पूरा overloaded होना चाहिए। तो देखिए, जब थोड़ा सा गर्म हो जाए तो मैं इसमें और भी थोड़ा सा butter डाल दे रही हूँ।
ये देखिए इस तरह से अच्छी तरह से, बिल्कुल अच्छी तरह से ब्रेड को लगा दें। अब हमारे ब्रेड अच्छी तरह से अप्लाई हो चुके हैं और 5 मिनट हो भी गए हैं। अब पलटने की बारी आ गई है। ये देखिए मैं पलट रही हूँ, ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है ना, बिल्कुल गोल्डन कलर। ये देखिए स्टफिंग बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। यही तो ट्रिक है, बिल्कुल जल्दी से 5 मिनट में फटाफट नाश्ता बनाने की ट्रिक है। और शाम की छोटी छोटी भूख के लिए परफेक्ट है ये bread pizza कह लें या cheese malai toast. अब ये जब गर्म हो देखिए तभी हमें उसके ऊपर ग्रेटेड चीज़ को इस तरह से फैला देना है। फैला दिया मैंने। अब इसके बाद ढक्कन लगाकर चीज़ को थोड़ा सा मेल्ट होने तक पका दें। बस 5 मिनट भी नहीं लगेगा इसमें, बस 3 मिनट ही लगेंगे, 2 से 3 मिनट बस। ये देखिए मैं ढक्कन हटा रही हूँ, चीज़ मेल्ट होना देखिए शुरू हो गया है बस। और नीचे से भी टोस्ट हमारे अच्छी तरह से सिक गए हैं, इसे हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा cheese malai toast तैयार है। इसके बाद इसी तरह से देखिए मैंने चारों cheese malai toast रेडी कर लिए हैं। इसके बाद है गार्निशिंग की बारी। तो देखिए इस तरह से रंग बिरंगे शिमला मिर्चों से इसकी गार्निशिंग करनी है। लाल, पीले, हरे तीनों देखिए मैंने सजा दिए हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बहुत बार क्या होता है कि जब अच्छी चीज़ें देखते हैं बच्चे तो बिल्कुल टूट पड़ते हैं। तो देखिए आज भी आपके बच्चे बिल्कुल टूट पड़ेंगे, पक्का बनाइए। देखिए बिल्कुल रंगत ही बदल गई ना। तो चलिए इसे अब इस तरह से ट्रायंगुलर शेप में काट लेते हैं। ये देखिए इस तरह से ट्रायंगुलर शेप में इसे काट लें। बिल्कुल ही आसान है, बहुत ही आसान, बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। रियली यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए अब इसे थोड़ा सा इस तरह से अरेंज कर दें ताकि देखने में भी अच्छी लगे, खाने में भी अच्छी लगे। ये देखिए मैं अरेंज कर, अब देखिए बिल्कुल बदल गई ना डिश। ये देखो, ये देखिए है ना कितनी मज़ेदार सी, वाह लग रही ना बिल्कुल शानदार सी डिश। या चलिए अब अपने इसे मनपसंद सॉस के साथ सर्व कीजिए। ये देखिए इस तरह से मनपसंद सॉस के साथ सर्व कीजिए। चलिए इसके बाद मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसे बिना सॉस के पिज़्ज़ा की तरह से कैसे खा सकते हैं। तो चलिए सॉस हटा दिया। इसके बाद इस तरह से इसे गोल घुमाएं और इसके बाद एक बाइट ले, वाह मज़ा आ जाएगा। तो चलिए आप भी बनाइए अपनी फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने बच्चों के साथ, वाह और मज़े कीजिए। और मेरे वीडियो को एंजॉय करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye, have a nice day.